15 दिसम्बर को बाजार बंध होने के बाद 16 दिसम्बर को सूर के राशी परिवर्तन हुआ है और सूर अब गुरु की धनु राशी में आ गए हैं इसके लाबा बुद्ध 16 दिसम्बर को अस्त हो गए हैं सूरिक राशी परिवर्त वुद्ध की ऐसात होनी के अलावा मंगल भी अस्तवस्था में रहेंगी ज़कि गुरू भी वक्री हैं। चंद्रमा चुकी मंगल और शनी दोनों के प्रभाव में रहेंगी इस से हमें मेटल शेरों में अच्छा कारोबार होता हुआ नजर आ सकता है। और बैंकिंग शेरों के अलावा आई टी और फार्मा शेरों पर फोकस बनता हुआ नजर आ सकता है। लेहाजा ऐसे भी निवेशकों में कॉन्फिन्स की कमी नजर आएगी। अनाकि इस दिन कॉपर, डिफेंस, मेडिसन, लगजरी, ब्यूटी और एंटरेटिन्मेंट कमपनियों की शेरों में तेजी देखने को मिल सकती है। 15 दिसम्बर को बाजार बंध होने के बाद 16 दिसम्बर को सूर के राशी परिवर्तन हुआ है और सूर अब गुरू की धनु राशी में आ गए हैं। 15 दिसम्बर को चंदर्मा कुमबराशी में राहो के साथबिशा नक्षयत्र में रहेंगे इस दोरान बाजार में सामाने कारोबार होगा और मेटल खास तोर पर कॉपर और स्टील के लावा सरकारी सेक्टर की कमपनियों में फोकर हुआ नजर आ सकता है। 15 दिसम्बर को चंदर्मा शनी के उत्तर भाद प्रद नक्षयत्र में गोचर करेंगे और आहो केतु के मत रहेंगे। दोरान बाजार बंधोने के समय तक अशुब व्यतिपात योग भी रहेगा लहाजा निवेशा कन्फ्यूज नजर आएंगी। और बाजार में गिरावट भी देखने को मिल सकती है। अना कि इस दिन बाजार में सतर रहनी की जरूरत है।